दिल्ली सहारनपुर राजमार्ग के विकास हे तू अभी प्रारंब होने जा रही ये दो परियोजनाए दिल्ली मेरट एक्सप्रेसवे के अक्षरधाम जंक्षन से प्रारंब होकर गीता कॉलनी, सीलंपुर, शास्त्री पार्ग, खजूरी खास, बिहारीपुर, करावल नगर, लोनी, मंडोला, मावी कला, आदी को जोडते हुए, इस्टर्ण पेरिफेरल एक्सप्रेसवे जंक्षन तक एक सिगनल मुक्त तेज गती यातायात को सुनिश्चित करेगी यह एक 6 लेन एक्सस कंट्रोल हाईवे रहेगा, जिस पर प्रवेश एवं निकास है तो प्रमुख मार्गों से इंटरचेंज बनाए जाएंगे इस राजमार्ग पर गती की सीमा 100 किलोमीटर प्रदी घंटा होगी और बिना रुकावट सुचारो यातायात सुनिश्चित किया जाएगा इस परियोजना के दिल्ली स्थित प्रथम चरण की कुल लंबाई 14.75 किलोमीटर होगी इस खंड में गीता कॉलोनी से लेकर खजूरी खास तक 7.00 किलोमीटर का हिस्सा एलिवेटिड होगा राजमार्क पर स्थानिय यातायात के लिए दोनों और तीन-तीन लेन की सर्विस रोट और पैदल यात्रेओं एवं छोटे वाहनों के लिए 5 अंडरपास बनाए जाएंगे यह राजमार्क दिल्ली शहत्रा एवं नई दिल्ली आननद विहार रेलवे लाइन और शहत्रा ISBT मेट्रो रेट लाइन को पार करेगा इस भाग में 10 बड़ी वह 15 छोटी जंक्षिन का विकास किया जाएगा उत्तर प्रदेश राज्य में योजना के द्वितिये चरण की लंबाई 16.57 किलो मीटर होगी इस भाग में मावी पुस्ता पुलिस चौकी से मावी गाउं तक 12.2 किलो मीटर लंबाई का भाग एलिवेटिड होगा इस भाग में तीन अंडर पास का निर्मान किया जाएगा पांच बड़े जंक्षन वह 19 छोटे जंक्षन का विकास किया जाएगा वाहनों के सुचारू संचालन और सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए इस परियोजना के अंतरकत हाईवे के दोनों और सर्विस लेन बनाई जाएगी तेजी से चलने वाले वाहन सिर्फ मुख्य हाईवे पर चलेंगे जिस से ट्राफिक जाम और दुर घटनाओ को कम किया जा सकेगा यातायाद को नियंतरक करने के लिए तैयार की गई ये परियोजना इस तरह की पहली महत्वे पूर्ण परियोजना है जिसमें 19.20 किलोमेटर एलिवेटेड रोड बनाई जा रही है धन्यवाद National Highways Authority of India Not just road, building a nation